लोकसभा चुनाव से पहले Haryana में सियासी भूचाल आ गया है। Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने इस्तीफा दे दिया है। Haryana में BJP जेजेपी गठबंधन टूट गया है। सीट शेयरिंग पर यह गठबंधन टूट गया है। बिना दुष्यंत चौटाला के ही अब Haryana में नई सरकार का गठन होगा। अब गठबंधन टूटने से Haryana की सभी दस सीटों पर BJP अकेले चुनाव लड़ेगी। लोकसभा में दो सीट चाहती थी जेजेपी। Haryana की हिसार और भिवानी सीट को लेकर जेजेपी अपना दावा ठोक रही थी, लेकिन बात नहीं बनी और दोनों के रास्ते अलग हो गए। कुछ ही समय बाद लोकसभा के चुनाव होने हैं, ऐसे में गठबंधन टूटने से BJP को तगड़ा नुकसान हो सकता है। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि राज्य में BJP कमजोर होगी और फायदा कांग्रेस को होगा। गठबंधन से अलग होने के बाद अब BJP का खेल जेजेपी Haryana में बिगाड़ सकती है। Haryana में लोकसभा की दस सीटें हैं, जिसको जीतना BJP के लिए अब बहुत मुश्किल होने वाला है और इस साल के आखिर में Haryana में विधानसभा के भी चुनाव होंगे, लेकिन उसके पहले लोकसभा में BJP की अग्निपरीक्षा होगी।